आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार Future Online Classes Sonpur में। और आज हम इस वीडियो में Bihar B.Ed और deled entrance exam 2024 के लिए फिजिक्स के सेट संख्या 4 को देखने वाले हैं, जिसमें महत्वपूर्ण 20 प्रश्नों को सेट लेकर आए हैं। और ऑलरेडी हमने जो है इससे पहले आप सभी लोगों को सेट नंबर 3 तक जो है कंप्लीट करा दिया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज वीडियो को प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिए। साथ ही साथ अभी हम लोग जो है फिजिक्स के जो है आपके सेट संख्या 4 करने वाले हैं, जिसमें महत्वपूर्ण 20 प्रश्न करेंगे। और आप लोग अपना स्कोर जरूर बताइएगा कि आपको जो है सेट नंबर 4 में आपका 20 मार्क्स में से कितने आपके नंबर आ रहे हैं, जरूर आप लोग कमेंट कीजिएगा। साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आपको यहाँ पर डीएलएड, बीएड और सीटेट से रिगार्डिंग सारी अपडेट और सारी क्लासेस आपको दी जाती है, तो चैनल को ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। चलते हैं प्रश्न के ऊपर। आप सभी लोग बताइएगा जरूर कि कितने आपके जो है मार्क्स आ रहे हैं इस सेट में, समझ गए। चलिए यहाँ पर आपका जो है पहला प्रश्न है, और पहला प्रश्न यहाँ पर देखिएगा, जो ये आपका प्रश्न बोला गया है इसको देखिए और इसका उत्तर देने का आप लोग प्रयास कीजिए। 1 मिनट, ये देखिए आपका पहला प्रश्न है और इस प्रश्न की उत्तर देने का प्रयास कीजिए। यहां पर देखिएगा, प्रतिरोध का एसआई मात्रक होता है। अब समझिएगा, प्रतिरोध को हम लोग इंग्लिश में जो है रेजिस्टेंस बोलते हैं, और इसको हम लोग प्रतिरोध को हम लोग किस चीज से डिनोट करते हैं, तो प्रतिरोध को हम लोग जो है आर से डिनोट करते हैं, समझ गए। तो यहाँ पर ऑप्शन देखिएगा, कैंडला, हेनरी, ओम और वोल्ट। तो प्रतिरोध का जो आपका एसआई मात्रक होता है ना, वो आपका ओम होता है। क्या होता है? ओम को ओम ऐसे लिखते हैं और ओम को हम लोग डिनोट ऐसे करते हैं, समझ गए। तो इसका आंसर क्या हो जाना चाहिए, ऑप्शन नंबर आपका 4 हो जाना चाहिए। क्लियर है ये प्रश्न, पहला का प्रश्न का ऑप्शन डी क्लियर है ना। चलिए अगले प्रश्न की बात करेंगे। तो अगला प्रश्न यहाँ पर देखिएगा दूसरा नंबर, और इस प्रश्न का उत्तर आप लोग देने का प्रयास कीजिए। ये दूसरा नंबर प्रश्न है कि एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है। अब यहाँ पर बताइएगा, प्रकाश वर्ष की दूरी, प्रकाश वर्ष जो है किसकी मतलब मात्रक होता है, आप सभी लोग जानते हैं। प्रकाश वर्ष के माध्यम से हम लोग जो है दूरी को मापते हैं, खगोलीय दूरी को मापते हैं। और आपको बताना है कि एक प्रकाश वर्ष में जो है कितने किसके बराबर होते हैं, कितने किलोमीटर के बराबर होता है। यहाँ पर ऑप्शन देखिएगा, नौ दशमलव चार छह गुने दस के पावर इलेवन, नौ दशमलव चार छह गुने दस के पावर बारह किलोमीटर, नौ दशमलव चार छह गुने दस के पावर एक तेरह किलोमीटर और नौ नौ दशमलव चार छह गुने दस के पावर चौदह किलोमीटर। तो आप लोगों को बताना है कि जो ये आपका एक प्रकाश वर्ष होता है वह किसके बराबर होता है। तो याद रखिएगा वो आपका नौ दशमलव चार छह गुने दस के पावर बारह के बराबर होता है। कितने के बराबर होता है? बारह के बराबर। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। समझ गए? इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं तो ध्यान दीजिएगा, अगला प्रश्न यहाँ पर देखिएगा तीन नंबर, और ये तीन नंबर प्रश्न आपका बोल रहा है कि जब बैरोमीटर का पारा अचानक जो है गिर जाता है तो यह किस बात को घोतक है? अब बताइएगा, जो आपका बैरोमीटर होता है ना, इसके माध्यम से हम लोग जो ये बैरोमीटर है इसके माध्यम से हम लोग जो है वायुमंडलीय वायुमंडलीय जो है दाब को मापते हैं। समझ गए? और ये जब अचानक गिरता है, जब हमारा बैरोमीटर जो है अचानक गिर जाता है तो क्या होता है, ऊपर अचानक जाता है तो क्या होता है, धीरे धीरे आता है तो क्या होता है। ये तीन प्रश्न है। मतलब बैरोमीटर जो है अचानक नीचे गिरना, देखिएगा अचानक, अचानक जो है नीचे गिरना और अचानक जो है ऊपर जाना और फिर आपका जो है धीरे धीरे जाना, धीरे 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 गिरना। तो कहने का मतलब है कि ये तीन टर्म आपका होता है और तीनों से आपका प्रश्न पूछता है। तो याद रखिएगा ये प्रश्न आपका बोला अचानक गिर जाना, यानी कि गर्म मौसम, सर्द मौसम, आंधी या झंझावात संभावना, शुष्क मौसम। तो याद रखिएगा कि वायुमंडल दाब जो होता है ना आपका अचानक जो है ना मतलब गिर जाता है तो वह जो होता है आंधी या आंधी या तूफान का संकेत देता है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका सी होगा, आंधी और तूफान का। इसका मतलब क्या होता है? आंधी और तूफान, याद रखिएगा आंधी और तूफान। और जब जो है अचानक ऊपर जाता है, जब अचानक ऊपर बढ़ता है तो साफ मौसम होने का संकेत देता है, साफ मौसम, साफ मौसम, समझ गए। और जब आपका धीरे धीरे जो है नीचे गिरता है तो आपका जो है मतलब समझिए कि सुहाना मौसम होता है, धीरे धीरे नीचे गिरता है तो ये आपका जो है सुहाना, सुहाना मौसम होता है, याद रखिएगा। क्लियर है ना ये तीन प्रश्न, समझ गए? क्लियर है? अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर देखिएगा, ये आपका प्रश्न संख्या चार है और यह प्रश्न आपका बोला है कि बैगनी रंग का तैरेध रंग होता है। अब बताइएगा तैरेध रंग जो है किस रंग का मतलब कितना होता है, ज्यादा किसका होता है, कम कितना होता है, याद रखिएगा। तो तैरेध रंग जो है ना ज्यादा किसका होता है और कम किसका होता है, याद रखिएगा। तो ज्यादा जो होता है ना आपका लाल रंग का होता है और कम जो होता है आपका बैगनी कलर का होता है, बैगनी। तो यहाँ पर पूछा क्या है, बैगनी रंग का तैरेध रंग होता है सबसे कम, सामान्य, सबसे अधिक और इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो बैगनी रंग का तैरेध रंग होता है ना वो आपका क्या होता है, वो सबसे जो होता है कम होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। क्लियर है? ज्यादा किसका होता है तो लाल रंग का। अगर यही प्रश्न पूछता है ज्यादा, तो ज्यादा में क्या आ जाता है आपका, ज्यादा में आपका रेड कलर आ जाता है, लाल रंग का। क्लियर है ना? चलिए ये इसका आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं तो अगला प्रश्न यहाँ पर आपका पांच नंबर है और यह प्रश्न बोल रहा है कि अश्रव्य ध्वनि मतलब कि अश्रव्य तरंगे की आवृत्ति होती है। अब बताइएगा, अश्रव्य यानी कि जिसे हम लोग सुन नहीं सकते, जिसे जो है सुना नहीं जा सके, जिसे हम लोग सुन नहीं सकते हैं, तो बताइएगा उसका आवृत्ति जो होता है कितना होता है। हम लोग मालूम है कि 40 हर्ट्ज से कम, 40 हर्ट्ज से अधिक, 20 हर्ट्ज से कम और 40 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक। तो हम लोग जो है श्रव्य श्रव्य जो तरंगे होती है वो कितना होता है, तो याद रखिएगा जो आपका श्रव्य तरंगे होती है वह जो होता है 20 हर्ट्ज से लेकर आपका 20,000 हर्ट्ज तक। क्लियर है। लेकिन अश्रव्य जो तरंगी होती है वो 20 हर्ट्ज से कम होता है। क्या होता है? 20 हर्ट्ज से कम होता है। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अगले प्रश्न की बात करेंगे और आप सभी लोगों से निवेदन करेंगे कि प्लीज चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। हमारी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, आवाज आपको फंसा हुआ नजर आ रहा होगा, बट कोई बात नहीं है, आप प्रैक्टिस करते रहे। यहाँ पर देखिएगा अगला प्रश्न यहाँ पर छह नंबर है और यह प्रश्न क्या बोल रहा है कि दो बिंदुओं के आवेश के मध्य बल फोर्स एफ और उसके मध्य के दूरी आर के बीच संबंध बताइए। यानी दो गो आवेश है और उसके मध्य जो है एफ फोर्स लगा है और उसके मध्य जो है आर दूरी लगा हुआ है, तो इसके बीच का जो है आपको रिलेशन बताना है। तो आपने ये क्लास ट्वेल्व में पढ़ा होगा कि F proportional one by R square होता है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। एफ जो होता है प्रोपोर्शनल होता है किसका, वन बाई आर स्क्वायर का। क्लियर है, तो इसका आंसर ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। क्लियर है ना। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर आपका जो है सेवन नंबर है और सेवन नंबर प्रश्न बोल रहा है कि टॉर्च में किस सेल का प्रयोग होता है, बताइएगा। टॉर्च में जो है किस सेल का प्रयोग करते हैं। इस तरह का कोई हमारा टॉर्च होता है ना, तो इसमें हम लोग जो है किस सेल का प्रयोग करते हैं, देखते हैं छोटा छोटा सेल लगाते हैं इस तरह तीन, तो हमारा लाइट ऐसे देता है। तो बताइएगा यहाँ पर है लेक लॉन्स सेल, शुष्क सेल, वोल्टिक सेल और लेड सेल, बताइएगा क्या होगा। जो हमारा टॉर्च में हम लोग सेल का प्रयोग करते हैं वो किस सेल का प्रयोग करते हैं, तो वो हमारा होता है ड्राई सेल। क्या होता है, वो हमारा ड्राई सेल होता है। तो कहने का मतलब है क्या हो जाएगा, ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा, शुष्क सेल। ऑप्शन नंबर इसका बी जो है करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर बी जो है करेक्ट आंसर है। क्लियर है। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। तो अगला प्रश्न यहाँ पर एट नंबर देखिएगा और यह प्रश्न आपका बोल रहा है कि गुरुत्वाकर्षण जी का मान जो है होता है, छोटा जी का मान आपको बताना है, समझ गए, गुरुत्वाकर्षण। तो यहाँ पर देखिएगा 9.8 मीटर प्रति स्क्वायर माइनस आठ दशमलव सात मीटर स्क्वायर, ग्यारह दशमलव दो मीटर स्क्वायर मतलब माइनस टू, और यहाँ पर नौ दशमलव दो मीटर स्क्वायर।
तो जी का मान जो होता है ना नौ दशमलव आपका आठ मीटर स्क्वायर होता है, या आपको नौ दशमलव आठ वन मीटर कहीं कहीं आपको ये भी मिलेगा। तो इसका आंसर क्या हो जाना चाहिए, ऑप्शन आपका ए हो जाना चाहिए। ऑप्शन नंबर आपका ए जो है करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर आपका ए जो है करेक्ट आंसर है। समझ गए। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। तो अगला प्रश्न यहाँ पर देखिएगा नौ नंबर, और यह प्रश्न क्या बोल रहा है ध्यानपूर्वक देखिए। जल तरंगे होती है। अब बताइएगा जो आपका जल तरंगे होती है ना वो कैसे होती है, अनुदैर्ध्य होती है, अनुप्रस्थ होती है, अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ दोनों, या दीर्घवृत्तीय। तो याद रखिएगा जो आपका दल जल तरंगे होती है ना वो आपका अनुप्रस्थ और आपका अनुदैर्ध्य दोनों होती है। तो इसका आंसर क्या हो जाना चाहिए, ऑप्शन आपका सी हो जाना चाहिए। क्लियर है, यानी कि जल तरंगे जो होती है दोनों होती है, अनुदैर्ध्य तरंगे भी होती है और अनुप्रस्थ तरंगे भी होती है। समझ गए। चलिए इस प्रश्न का उत्तर आपका सी हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं। तो यहाँ पर दस नंबर प्रश्न को देखिए, सौर ऊर्जा का स्रोत क्या है बताइएगा। सौर ऊर्जा का स्रोत क्या है, ऑप्शन देखिएगा, कृत्रिम विघटन नाभिकता, एक्सरे उत्सर्जन, नाभिकीय संलयन और नाभिकीय विखंडन। बताइएगा क्या होगा। तो सौर ऊर्जा का जो स्रोत है ना वो आपका निम्नलिखित में से नाभिकीय संलयन है। क्या है, नाभिकीय संलयन है। तो इसका आंसर क्या हो जाना चाहिए, इसका ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। नाभिकीय संलयन जो है आपका सौर ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। समझ गए। अगले प्रश्न की बात करेंगे तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अगला प्रश्न यहाँ पर आपका इलेवन नंबर है और यह प्रश्न बोल रहा है कि रेडियो का आविष्कार जो है किसने किया था। अब बताइएगा रेडियो का आविष्कार जो है किसने किया था। यहाँ पर ऑप्शन है Thomas sorry Thomas Alva Edison, J L Baird, Marconi और चार्ल्स बेबेज। तो बताइएगा, तो यहाँ पर याद रखिएगा जो आपका ये रेडियो का आविष्कारक है ना वो आपके कौन है, तो मार्कोनी है। कौन है, मार्कोनी, याद रखिएगा। और जेएल बेयर्ड्स की बात कर लेगा, समझ गए, तो टीवी का, टीवी का यानी टेलीविजन का, इन्होंने जो है टीवी की खोज किया था, समझ गए। और ये आपका चार्ल्स बेबेज की बात कर लेगा तो उन्होंने जो है कंप्यूटर की खोज किया था, इन्होंने फादर ऑफ कंप्यूटर कहते हैं। और थॉमस अल्वा एडिसन ने जो है किस चीज का खोज किया था, तो इन्होंने जो है बल्ब का खोज किया था। आपने देखा होगा बल्ब की कहानी आपने पढ़ा होगा। तो ये चारों प्रश्न क्लियर हो गया कि रेडियो की खोज मार्कोनी, जेएल बेयर्ड्स ने टीवी का खोज किया था, चार्ल्स बेबेज ने कंप्यूटर का और थॉमस अल्वा एडिसन ने बल्ब का। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन आपका डी, मतलब मार्कोनी। क्लियर है। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। तो यहाँ देखिएगा क्वेश्चन संख्या आपका जो है बारह नंबर, और ये बारह नंबर प्रश्न बोल रहा है कि वर्षा की बूंदे गोलाकार की आवृत्ति का कारण क्या है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बार बार एग्जाम में आपको देखने को पूछता है। बताइएगा द्रव का घनत्व, पृष्ठ तनाव, गुरुत्व और वायुमंडलीय दाब।
तो बताइएगा वर्षा की जो बूंदी होती है, वर्षा की जो बूंदे होती है उसका गोलाकार होने की आवृत्ति का कारण क्या है? तो वो आपका जो होता है पृष्ठ तनाव होता है, समझ गए, पृष्ठ तनाव। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। यानी कि जो आपका बारिश की बूंदे का गोलाकार होने का जो कारण है वो आपका पृष्ठ तनाव है, समझ गए, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करेंगे तो अगला प्रश्न यहाँ पर देखिएगा, तेरह नंबर प्रश्न क्या बोला जा रहा है कि सबसे ज्यादा जो है श्यानता होती है, सबसे ज्यादा जो है श्यानता, यानी कि यहाँ पर आपसे जो है श्यानता कहने का मतलब है ना कि गाढ़ा, सबसे ज्यादा जो है गाढ़ा, समझ गए, सबसे ज्यादा जो है गाढ़ा किसमें होता है? जल की, वायु की, शहद की और खून की। तो सबसे ज्यादा जो है किस चीज जो है गाढ़ा गाढ़ा होता है? पानी गाढ़ा होता है क्या? नहीं। वायु गाढ़ा होता है? नहीं, ये भी गलत हो जाएगा। बचा हमारा खून और हमारा शहद। तो बताइए कि अगर खून गाढ़ा होता तो जम नहीं जाता, तब तो हम जी ही नहीं पाएंगे, तो ये भी हमारा गलत हो जाएगा। करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, शहद। शहद आप देखते हैं बहुत गाढ़ा होता है, गाढ़ा, समझ गए ना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं तो देखिएगा अगला प्रश्न यहाँ पर आपका चौदह नंबर है और यह प्रश्न आपका बोल रहा है कि परमाणु बम क्या सिद्धांत आधारित है। जो परमाणु बम है ना वह किस सिद्धांत के ऊपर जो है आधारित है, बताइएगा। नाभिकीय संलयन पर, नाभिकीय विखंडन पर, ए और तथा बी दोनों पर, उपयुक्त किसी पर नहीं। तो बताइएगा नाभिकीय आपको बताना है कि परमाणु बम जो है किस सिद्धांत पर आधारित है। तो मैं आपको बता दूं कि परमाणु बम जो है ना, बहुत सारे बच्चे सी लगाएंगे जो कि गलत है। नाभिकीय आपके जो है विखंडन पर आधारित है, नाभिकीय विखंडन पर। ऑप्शन नंबर इसका जो है बी सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी इसका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो आपका परमाणु बम है ना नाभिकीय विखंडन पर जो है आधारित है। करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन संख्या पंद्रह है और यह पंद्रह नंबर बोला है कि त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र बताइए। त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र बताइए। आपने क्लास ट्वेल्व में और क्लास आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा, बताइएगा क्या होगा त्वरण ज्ञात करने का। A equal V minus U by T, A equal U T U plus V T, A equal V plus U by T, A equal V plus U by two. तो त्वरण ज्ञात करने का जो आपका सामान्य सूत्र होता है ना वो आपका क्या होता है? तो वो होता है आपका A square V minus U by T, यानी कि आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। समझ गए, बाकी सब आपका गलत है। त्वरण निकालने का ज्ञात यही होता है फॉर्मूला। अगले प्रश्न की बात करते हैं, क्वेश्चन संख्या यहाँ पर सोलह है और यह प्रश्न बोला है कि दृश्य स्पेक्ट्रम के तैरे तरंग की सीमा क्या होता है, यानी कि स्पेक्ट्रम की तैरे तरंग की सीमा क्या होता है। और ये बहुत बार पूछा हुआ एग्जाम में प्रश्न है, समझ गए। यहाँ पर देखिएगा तेरह हजार सॉरी तेरह सौ एंगस्ट्रम से लेकर उनचालीस सौ एंगस्ट्रम और उनचालीस सौ एंगस्ट्रम से लेकर छिहत्तर सौ एंगस्ट्रम और अठहत्तर सौ से लेकर बिरासी सौ और पचासी से लेकर अंठानवे अंठानवे सौ, यानी कि आपका जो तैरे तरंग की होता है एसआई क्या होता है एंगस्ट्रम में हम लोग नापते हैं, तो वह जो होता है आपका उनचालीस सौ से लेकर आपका छिहत्तर सौ एंगस्ट्रम, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो है बी आप लोगों का करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ गए। चलिए अगले प्रश्न की बात करेंगे तो अगला प्रश्न यहाँ देखिएगा।
अगला प्रश्न यहाँ पर आपका जो है सत्रह नंबर है और यह प्रश्न बोल रहा है कि एंगस्ट्रॉम इकाई होता है, बताइएगा, तड़ित तरंग की, ऊर्जा की, वेग की या आवृत्ति की। अभी हमने ये प्रश्न बताया कि जो ये आपका एंगस्ट्रॉम होता है तड़ित तरंग की जो है इकाई होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं तो अगला प्रश्न देखिएगा, अगला प्रश्न यहाँ पर आपका अठारह नंबर है और यह प्रश्न आपका बोल रहा है कि एक पिकोग्राम बराबर होता है, एक पिकोग्राम बराबर कितने आपके ग्राम होते हैं, दस के पावर माइनस छह ग्राम, दस के पावर माइनस नौ ग्राम, दस के पावर माइनस बारह ग्राम, दस के पावर माइनस पंद्रह ग्राम। तो एक पिकोग्राम बराबर जो होता है वो आपका कितना होता है, तो दस के पावर माइनस बारह ग्राम, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दस के पावर माइनस बारह जो है ग्राम। क्लियर है। अगले प्रश्न की बात करते हैं तो चलिए अगले प्रश्न की बात करेंगे। उन्नीस नंबर प्रश्न को देखिए। अब यह प्रश्न आपका क्या बोल रहा है देखिएगा कि जब एक जो है पत्थर को चांद की सतह पर पृथ्वी से ले जाया जाता है तो क्या होता है, बताइएगा। यानी कि एक पत्थर को चांद पर, मतलब सॉरी, जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो क्या होता है। अब यहाँ पर ऑप्शन देखिएगा, इसका द्रव्यमान बदल जाता है, इसका भार बदल जाता है परंतु द्रव्यमान नहीं। भार और द्रव्यमान जो है दोनों बदल जाते हैं, ना द्रव्यमान और ना ही भार बदलता है। तो याद रखिएगा कि जब भी जो है हम चंद्रमा की सतह से जो है ना कोई पत्थर को लाते हैं पृथ्वी पर, तो क्या होता है कि उसका भार जो है बदल जाता है, लेकिन द्रव्यमान जो है सेम रहता है, समझ गए। तो इसका आंसर ऑप्शन आपका बी होना चाहिए, यानी कि जो उसका वेट है ना बढ़ जाता है। हम लोग जानते हैं ना कि हमारा यहाँ पर वजन अगर साठ किलो है तो हम वहां जाएंगे चंद्रमा पर तो एक बटा छह यानी कि दस किलो हो जाता है, समझ गए ना। तो वही बात है। तो वहां पर कहने का मतलब है कि इसका भार जो है बदल जाएगा, जो वहां का वजन था यहाँ पर आएगा तो वजन उसका चेंज हो जाएगा, लेकिन द्रव्यमान जो इसका मास होगा ना वो वही रहेगा, समझ गए ना, द्रव्यमान नहीं बदलेगा। इसका आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं तो देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर क्या है, बीस नंबर प्रश्न बोल रहा है और यह प्रश्न देखिएगा बीस नंबर, मृत्यु के पश्चात नेत्रदान के लिए नेत्रों का खाली स्थान घंटे के भीतर जो है निकाल लेना चाहिए। यानी आपको ये बताना है कि मृत्यु के पश्चात जो है, शायद ये बायोलॉजी का क्वेश्चन आ गया है, मृत्यु के पश्चात जो है नेत्रदान के लिए नेत्रों को खाली स्थान घंटे के भीतर निकाल लेना चाहिए। कितने घंटे के भीतर जो है निकाल लेना चाहिए, यहाँ पर ऑप्शन देखिएगा छह, आठ घंटे, बारह घंटे या चौबीस घंटे। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, वन मिनट, इस प्रश्न का जो करेक्ट आंसर होना चाहिए वो आपका छह घंटे होना चाहिए। जब भी मतलब आपके नेत्रदान किया जाता है ना तो मरने के बाद जो है छह घंटे के भीतर जो है उसका निकाल लेना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। शायद ये लाइट कट गई है, थोड़ी सी प्रॉब्लम आ गई, बट कोई बात नहीं। आज के लिए इतना ही। और आप सभी लोग जो है अपना स्कोर बताइए कि आप लोगों का कितना स्कोर आ रहा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you so much.